नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों, आज आपकी जो 6 नवंबर को 1st Shift 9 से 11 बजे Rajasthan police constable का जो एग्जाम हुआ है, इसमें आपकी जो कंप्यूटर के सवाल पूछे गए, यानी जो 60 सवाल थे रीजनिंग प्लस कंप्यूटर के, उसमें से यहाँ पर एग्जैक्ट 30 सवाल पूछे गए कंप्यूटर के। तो इन सभी 30 सवालों का क्या ऑथेंटिक आंसर होने वाला है, बने रहिए वीडियो के एंड तक, इन सभी सवालों का आंसर देखने वाले हैं। तो ये तो कंप्यूटर के सवाल हो जाएंगे। उसके बाद अपना वीडियो आने वाला है जिसमें आपके बाकी बचे हुए जो महिला बाल अपराध है, करंट है, राजस्थान और इंडिया जी के साइंस के सवाल पूछे गए हैं, उनका एग्जैक्ट आंसर देखेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास के बेल आइकन को जरूर क्लिक कर देना। तो सबसे पहले देख लेते हैं कंप्यूटर के इन सभी सवालों का क्या आंसर होने वाला है। तो पहला सवाल देखिए, इंटरनेट ब्राउजर विंडो को फुल स्क्रीन पर करने के लिए कौन सी की का उपयोग किया जाता है? तो फुल स्क्रीन के लिए सिंपल सवाल एफ इलेवन फंक्शन की का उपयोग किया जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक हार्ड कॉपी आउटपुट डिवाइस है? हार्ड कॉपी आउटपुट डिवाइस का मतलब ये लेजर प्रिंटर है, जो हार्ड कॉपी के फॉर्मेट में बाहर आएगा, प्रिंट वगैरह जो आता है तो लेजर प्रिंटर हो जाएगा। बाकी सभी प्रोजेक्टर और ये सॉफ्ट कॉपी आउटपुट डिवाइस हो जाएंगे। वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, यदि आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो तो स्पेशल यहाँ पर मॉक टेस्ट है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। अनअकैडमी की तरफ से SSC CGL mains level तक का मॉक टेस्ट रहेगा, जिसमें इंग्लिश का मॉक टेस्ट है, 200 क्वेश्चन से अनअकैडमी एक्सपर्ट की तरफ से ये मॉक टेस्ट तैयार किया गया है। तो ये आपकी तैयारी को चार चांद लगा देंगे। तो इनका मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करने की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो ये होने वाला है 7 नवंबर को 8 पीएम पर mains special English mock test है। इसका एनालिसिस किया जाएगा Rani Singh मैम के द्वारा, जो कि 8 नवंबर को 5:30 पीएम पर। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक से आप एनरोल कर दीजिए, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, अपनी तैयारी को परख सकते हो आप। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। यहाँ पर सवाल नंबर जो स्पेशल देखने वाले हैं आपके कंप्यूटर के पूछे हुए सवाल, उसके बाद देखेंगे बाकी बचे हुए सवाल। तो कंप्यूटर के सवाल का आंसर यहाँ पर मैं रेड टिक किए हुए हैं। गूगल क्रोम में गुप्त रूप से ब्राउज करने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? गुप्त रूप से आप ब्राउज करना चाहते हो, आपकी जानकारी क्या सर्च कर रहे हो वो कहीं पर भी नहीं जाए, तो आप इनकॉग्निटो टैब का उपयोग कर सकते हो। जो ब्राउजर में इनकॉग्निटो, आप भी तो यूट्यूब पर भी आपको इनकॉग्निटो टैब मिल जाएगा। तो न्यू इनकॉग्निटो विंडो हो जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट है ऑप्शन इसका। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर कौन सा एक इम्पैक्ट प्रिंटर है? तो डॉट मैट्रिक्स एक इम्पैक्ट प्रिंटर का उदाहरण हो जाएगा। नेक्स्ट वन यहाँ पर बाकी आप कमेंट करके बताइए आपने कितने अटेम्प्ट किए हैं, और अभी जो मैं कंप्यूटर के आंसर बता रहा हूँ इन 30 में से आपके कितने सवाल करेक्ट हो रहे हैं। तो अगला कंप्यूटर का सवाल, क्रोम इंटरनेट ब्राउजर का उपयोग करते समय त्वरित पहुंच के लिए किस वेब पेज का उपयोग किया जाएगा? तो क्रोम इंटरनेट ब्राउजर का उपयोग करते समय त्वरित पहुंच करने के लिए वेब पेज पते को सहेजने की एक विधि है, वो बुकमार्क्स हो जाएगी। बुकमार्क में आपके ऑलरेडी उस वेब पेज का पता है वो सेव रहता है, आप डायरेक्टली वहाँ पर क्लिक करके तुरंत जिस पेज को आपने सेव कर रखा है, बुकमार्क कर रखा है, वहाँ पर पहुँच जाएंगे। तो ये बुकमार्क करेक्ट हो जाएगा। पिक्सल की वह संख्या जिसे डिस्प्ले स्क्रीन समायोजित कर सकता है उसे निम्नलिखित में से क्या कहते हैं? तो रेजोल्यूशन में होता है कितना पिक्सल है, जैसे कि हो गया बारह अस्सी गुणा सात बीस, ये इसकी हाइट और विड्थ हो गई। तो ये सभी रेजोल्यूशन के अंदर पिक्सल्स आ जाएंगे, इतने मल्टीप्लाई पिक्सल्स है, ये रेजोल्यूशन का सभी रेजोल्यूशंस में सम्मिलित हो जाएंगे। अगला सवाल देखते हैं अपन। एस एम पी एस की फुल फॉर्म पूछिए आपको तो स्विच मोड पावर सप्लाई हो जाएगा। यूजर और सिस्टम प्रोसेस निर्मित करता ऑपरेटिंग सिस्टम के किस मैनेजमेंट कार्य का भाग है? तो प्रोसेस मैनेजमेंट का ये हिस्सा हो जाएगा। नेक्स्ट वन देखिए यहाँ पर अगला आपकी कंप्यूटर का सवाल, बाइट्स में कितने, देखिए दो एम बी में कितने बाइट्स होते हैं? तो एक एम बी में एक हज़ार चौबीस के बी, एक हज़ार चौबीस के बी में एक हज़ार चौबीस बाइट्स हो जाएंगे। तो आप कह सकते हो दो एम बी में दो गुणा एक हज़ार चौबीस गुणा एक हज़ार चौबीस बाइट्स हो जाएंगी। निम्नलिखित में से कौन सा कार्य है ऑपरेटिंग सिस्टम का मुख्य कार्य नहीं है, ये पूछा है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम का जो मुख्य कार्य है वो नेटवर्क मैनेजमेंट नहीं है, मेमोरी मैनेजमेंट रहता है, डिवाइस मैनेजमेंट भी रहता है, सिक्योरिटी भी ऑपरेटिंग सिस्टम में सम्मिलित रहता है, तो मालवेयर वायरस वगैरह उनसे सिक्योरिटी भी इसमें हो जाएगा। नेटवर्क प्रबंधन है ये इसका मेन फंक्शन नहीं रहेगा। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं यहाँ पर जो कंप्यूटर का सवाल है आपके। तो नेक्स्ट देखिए सीपीयू का वो भाग जो लॉजिकल ऑपरेशंस निष्पादित करता है तो अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट एएलयू हो जाएगा। इजी सवाल। कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? ओएस, मैक ओएस है, यूनिक्स ओएस है, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज है, बायोस, तो ये आउटपुट सिस्टम है, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। अगला सवाल देखिए यहाँ पर। नेक्स्ट यहाँ पर कंप्यूटर का है, मेमोरी को उसकी स्टोरेज कैपेसिटी के बढ़ते क्रम में एडजस्ट करना है, तो सबसे स्मॉल और फर्स्ट मेमोरी रजिस्टर, उसके बाद केश, रैम, हार्ड डिस्क, ये सही क्रम है। यानी सबसे छोटी कैपेसिटी के जिसमें स्टोरेज क्षमता भंडारण बहुत कम होता है वो रजिस्टर में होता है, तेज तो बहुत होती है, स्टोरेज कैपेसिटी बहुत कम, केस मेमोरी, उसके बाद रैम, फिर आपकी हार्ड डिस्क आएगी। नेक्स्ट इसी टाइप से ये एग्जैक्ट सवाल पूछ लिया, एक सामान्य डेस्कटॉप कंप्यूटर में निम्नलिखित में से कौन सा मेमोरी आकार में सबसे बड़ा, जिसकी स्टोरेज बड़ी, आकार में बड़ा, हार्ड डिस्क हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट इसमें। अगला सवाल देखिए, विंडोज़ 95 किस प्रकार के ऑपरेटिंग सिस्टम है? तो ये विंडोज़ 95 सिंगल यूजर है, ना कि multi user, single user operating system. अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। सवाल एक बहुविकल्पीय प्रश्न पत्र की चिन्हित उत्तर पुस्तिका को स्कैन करने के लिए प्रयुक्त इनपुट डिवाइस। अभी जो आपका एग्जाम हो रहा है किस पर हो रहा है, आंसर कहाँ पर दे रहे हो, ओएमआर शीट पर, क्योंकि इसको इजीली स्कैन करके आपका कौन सा आंसर दिया वो पता कर सकते हैं। तो ये सेम पूछा है, ओएमआर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन एक आउटपुट डिवाइस है? आउटपुट में प्रोजेक्टर हो जाएगा, OCR optical character reader, mouse, web camera input device की श्रेणी में आते हैं। एम एस वर्ड में अंडू करने के लिए कोई भी आपने कमांड दिया उसको वापस डिलीट करना चाहते हो तो कंट्रोल प्लस जेड हो जाएगा, अंडू रिडू में वाई हो जाएगा। तो काफ़ी इजी सवाल था ये तो। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा G U I based operating system नहीं है? तो graphical user interface based operating system है, एम एस डॉस है, ये नहीं है, बाकी सभी G U I based operating system है। विंडोज़ भी आपकी एंड्रॉइड, विंडो, ये सभी ग्राफिकल यूजर बेस्ड हैं। कौन सा इनपुट डिवाइस है जिसका उपयोग कंप्यूटर में किसी व्यक्ति की आवाज़ को सहेजने के लिए किया जाता है? आवाज़ को पकड़ने के लिए माइक्रोफोन काम में आता है यहाँ पर। तो इनपुट का पूछा है, स्पीकर की बात करें तो ये आउटपुट डिवाइस है, इनपुट में माइक्रोफोन है आवाज़ के लिए। अभी जो आवाज़ रिकॉर्ड हो रही है माइक्रोफोन से, तो आवाज़ सहेजने के लिए माइक्रोफोन। एम एस एक्सेल में निम्नलिखित में से कौन सा चार्ट हंड्रेड परसेंटेज तक जोड़ने वाले प्रतिशत दर्शाता है? इजी सवाल है, ये कौन सा है सर्किल, इसे पाई चार्ट बोलते हैं, इसमें ही परसेंटेज होते हैं ना। ये आपने इस टाइप से देखा होगा चार्ट, ये कि भाई दस परसेंटेज है, ये पंद्रह परसेंटेज है, तो ये पूरा गणना में कितने होने चाहिए, हंड्रेड परसेंटेज, इसका अलग अलग हिस्सा करके, तो ये पाई चार्ट में हो जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट है। अगला सवाल यहाँ पर नेक्स्ट वन देखिए, जी यू आई का फुल फॉर्म इजी सवाल, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा पॉइंटिंग इनपुट डिवाइस नहीं है? पॉइंटिंग का आपके स्कैनर हो जाएगा। पॉइंटिंग की बात करूं तो मतलब वो डिवाइस जिसमें पॉइंटर के रूप में आप सेलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि मैं बोलिए माउस का एक ये कर्सर होता है, इस कर्सर पॉइंटर का काम करेगा, इससे आप कोई भी टेक्स्ट इमेज को सेलेक्ट कर सकते हो। जो सेलेक्ट करने में काम आते तो आप कहेंगे कीबोर्ड भी एक पॉइंटिंग डिवाइस है, ट्रैक बोर्ड भी पॉइंटिंग है, जॉयस्टिक भी पॉइंटिंग है, डिजिटाइजिंग टैबलेट है, ये सभी पॉइंटिंग इनपुट डिवाइस है। स्कैनर आपका इनपुट जो पॉइंटिंग डिवाइस नहीं है स्पेशल। सम कॉलम्स की फॉर्मेटिंग को विषम कॉलम से भिन्न करने के लिए एमएस वर्ड में किस विकल्प का उपयोग किया जाता है? तो आप जब टेबल इंसर्ट करेंगे एमएस वर्ड में तो इस टाइप से टेबल्स में कॉलम्स और रो रहेंगे, जैसे कि ये एक नंबर कॉलम्स दो तीन चार, इसने बोला है सम और विषम को अलग कैसे, ये तो कॉलम एक टाइप से दिखाई दे रहे हैं, इसको अलग करने के जैसे कि इसमें एक थोड़ा हल्का सा कलर आ जाए, जो विषम के उसमें थोड़ा हल्का कलर आ जाए, तो अलग अलग कलर के लिए उसमें बेंडिंग करना पड़ता है। तो बेंडेड कॉलम, कॉलम को आपको अलग करना है तो कॉलम में बेंडेड कर दीजिए, अलग कलर आ जाएगा। रो को करना है तो रो को बेंडेड करना पड़ेगा, तो आपको कॉलम्स का पूछा है, सम और विषम को अलग करना है तो बेंडेड कॉलम हो जाएगा। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर विंडोज़ टेन लोड होने के बाद मॉनिटर पर दिखने वाली पहली स्क्रीन डेस्कटॉप हो जाएगा। इजी सवाल, विंडोज़ टेन की जो प्रथम स्क्रीन दिखती है बूट होने के बाद वो डेस्कटॉप ही होती है। विभिन्न रंगों वाली निरंतर रेखाएं उत्पन्न करने वाला आउटपुट डिवाइस है, तो जो लाइंस है, निरंतर लाइन है, कंटिन्यू लाइन है, वो उत्पन्न करने वाला प्लॉटर एकदम इजी करेक्ट आंसर हो जाएगा। पैराग्राफ के प्रारंभ में दीर्घ अक्षर कैपिटल लेटर बनाने के एमएस वर्ड में क्या है, ड्रॉप कैप। मतलब मैं कोई पैराग्राफ लिख रहा हूँ तो शुरुआत में आप देखते हो जैसे कि ए से स्टार्ट किया तो ए इतना बड़ा, फिर उन्होंने कर दिया एन एलिफेंट, तो ए बड़ा हो जाएगा, उसके नीचे इस प्रकार लाइन आती रहेगी, तो ये ड्रॉप कैप हो जाएगा दीर्घ अक्षर के लिए। इंसर्ट है, इंसर्ट में आपको ड्रॉप कैप इंसर्ट करना पड़ेगा पहले लेटर को सेलेक्ट करके। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी इंटरनेट ब्राउजर नहीं है? इंटरनेट ब्राउजर माइक्रोसॉफ्ट एज है, फायरफॉक्स है, एक्सप्लोरर है, क्रोम वगैरह है, टिंडर नहीं है, तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट देखिए प्रिंटर का रेजोल्यूशन का मापन है तो डीपीआई से करते हैं अपन डॉट पर इंच, प्रति इंच डॉट्स हो जाएगा। एम एस वर्ड में एफ ट्वेल्व, एफ इलेवन का आपको पूछ लिया जो फुल स्क्रीन के लिए, एफ ट्वेल्व का यहाँ पर पूछ लिया सेव एज के लिए, किस कोई भी फाइल को कहाँ पर सेव किस नाम से करना चाहते हो वो सेव एज एफ ट्वेल्व का काम करेगा, कंट्रोल एस से आप जो करते हो। नेक्स्ट वन देखिए, तो आई थिंक यहाँ पर कंप्यूटर के सारे क्वेश्चंस हो गए हैं। ओके, तो टोटल सवाल जो कंप्यूटर के पूछे गए हैं वो कंप्लीट हो गए हैं। इसके बाद देखने वाले अपन करंट अफेयर्स, महिला बाल अपराध, यानी ऑल जो बचे हुए सवाल हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। इसकी पीडीएफ फाइल आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, क्लिक करके ज्वाइन कर दीजिए।